नमस्कार, News Night में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आर्येंद्र। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर अपनी बात रखी तो सिलसिलेवार तरीके से सरकार के कामों को गिनाया। PM Modi ने विपक्ष कर खासकर उसके कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। PM Modi के संबोधन में क्या रही बड़ी बातें, इसको हम दिखाएंगे विस्तार से। इसके अलावा भी होंगी देश दुनिया की हर जरूरी और महत्वपूर्ण खबर। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। प्रधानमंत्री ने युवा, नारी, किसान और गरीब को बताया विकसित भारत की मजबूत नींव। कहा, सशस्त्र बलों से संसद तक गूंज रहा नारी शक्ति का सामर्थ्य। मोदी की गारंटी, भारत जल्द बनेगा दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। PM Modi ने कहा, अब की बार 400 के पार, तीसरा कार्यकाल ज्यादा दूर नहीं। पहले कार्यकाल में भरे यूपीए के गड्ढे, दूसरे में रखी नए भारत की नींव, तीसरे में विकसित भारत के लक्ष्य को देंगे तेज रफ्तार। कहा, भारत को नई ऊर्जा देता रहेगा राम मंदिर। प्रधानमंत्री ने विपक्ष पर बोला हमला। कहा, परिवारवाद में उलझी कांग्रेस नहीं देख पा रही है करोड़ों परिवारों की उपलब्धियां। कहा, जिसे अपने कुनबे पर विश्वास नहीं, उन पर देश कैसे करेगा भरोसा। विपक्षी अलायंस का बिगड़ा अलाइनमेंट। विभाजनकारी राजनीति करने वालों को प्रधानमंत्री मोदी की कड़ी नसीहत। कहा, देश को नेहरू जी की गलतियों की चुकानी पड़ रही है कीमत। कांग्रेस पर कसा तंज। कहा, कब तक तोड़ते रहेंगे देश। बजट सत्र के चौथे दिन पेपर लीक और नकल पर नकेल कसने के लिए सरकार लाई सख्त विधेयक। 1 करोड़ जुर्माना और 10 साल तक की सजा का है प्रावधान। जम्मू और कश्मीर स्थानीय निकाय कानून संशोधन विधेयक 2024 भी लोकसभा में पेश। गैर भाजपा शासित राज्यों को धन आवंटन में भेदभाव के आरोपों को वित्त मंत्री ने सिरे से किया खारिज। कहा, वित्त आयोग की सिफारिश पर किया जाता है धन आवंटन। राज्यों को केंद्र से मिल रहा है उनके हक का पूरा पैसा।
ग्रैमी अवार्ड में मची भारतीय संगीत की धूम। शंकर महादेवन, जाकिर हुसैन के बैंड शक्ति के नाम बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड। मौसरी वादक राकेश चौरसिया ने भी जीता दूसरा ग्रैमी। PM Modi ने दी बधाई, बताया भारत की उपलब्धि। झारखंड में चंपई सोरेन सरकार को विश्वास मत हुआ हासिल। पक्ष में 47 जबकि विरोध में मिले 29 वोट। विश्वास मत के बाद ईडी दफ्तर ले जाए गए झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। झारखंड हाई कोर्ट ने सोरेन की याचिका पर ईडी से 9 फरवरी तक मांगा जवाब। और खबरों पर डालते हैं विस्तार से नजर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब दिया। इस दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने विपक्ष पर खूब निशाना साधा। प्रधानमंत्री ने विपक्ष के परिवारवाद की नीति पर जमकर हमला बोला।
देश ने जितना परिवारवाद का खामियाजा उठाया है और उसका खामियाजा खुद कांग्रेस ने भी उठाया है। अब अधीर बाबू की हालत हम देख रहे हैं, वरना ये समय था संसद में रहने का, लेकिन परिवारवाद की सेवा तो करनी पड़ती है। अब हालत देखिए, हमारे खड़गे जी इस सदन से उस सदन शिफ्ट हो गए और गुलाम नबी जी तो पार्टी से ही शिफ्ट कर गए। ये सब परिवारवाद के भेंट चढ़ गए। एक ही प्रोडक्ट बार बार लॉन्च करने के चक्कर में कांग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आ गई। अपने बलबूते पर जन समर्थन से एक से अधिक अनेक लोग अगर राजनीतिक क्षेत्र में भी प्रगति करते हैं, उसको हमने कभी परिवारवाद नहीं कहा है। हम परिवारवाद की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है, जो पार्टी परिवार के लोगों को प्राथमिकता देती है, जो पार्टी के सारे निर्णय परिवार के लोग ही करते हैं, वो परिवारवाद है। न राजनाथ जी की कोई पॉलिटिकल पार्टी है, न अमित शाह की कोई पॉलिटिकल पार्टी है। देश के लोकतंत्र के लिए परिवारवादी राजनीति, पारिवारिक पार्टियों की राजनीति, ये हम सबकी चिंता का विषय होना चाहिए।
सवाल यह है कि परिवार ही पार्टियां चलाती है। पक्का है कि ये अध्यक्ष नहीं होगा तो उसका बेटा होगा, ये नहीं होगा तो उसका बेटा होगा। ये लोकतंत्र का खतरा है। आदरणीय अध्यक्ष जी, कांग्रेस एक परिवार में उलझ गई है। देश के करोड़ों परिवार की आकांक्षाएं और उपलब्धियां वो देख पा ही नहीं रहे, देख सकते नहीं, अपने परिवार के बाहर देखने की तैयारी नहीं है। कांग्रेस का विश्वास हमेशा सिर्फ एक परिवार पर रहा है। एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं, न कुछ देख सकते हैं। कुछ दिन पहले भानुमति का कुनबा जोड़ा, लेकिन फिर एकला चलो रे करने लग गए। कांग्रेस के लोगों ने नया नया मोटर मैकेनिक का काम सीखा है और इसलिए अलाइनमेंट क्या होता है उसका ज्ञान तो हो गया होगा, लेकिन मैं देख रहा हूं अलायंस का ही अलाइनमेंट बिगड़ गया।
प्रधानमंत्री मोदी ने भाजपा के तीसरे कार्यकाल में भारत की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बनने का विश्वास व्यक्त किया। प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पर सुस्त रवैया अपनाने का आरोप लगाया और कहा कि उन्होंने इसके लिए 30 वर्षों का लक्ष्य निर्धारित किया था।
जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ति बनकर के उभरेंगे कहते हैं, तो हमारे विपक्ष में बैठे कुछ साथी कैसा कुतर्क देते, कैसा कुतर्क देते हैं। वो कहते हैं इसमें क्या है, ये तो अपने आप हो जाएगा। क्या कमाल है आप लोगों के, मोदी का क्या है, ये तो अपने आप हो जाएगी। 2014 में 11 नंबर पहुंचने पर क्या गौरवगान होता था, आज 5 पर पहुंच गए और आपको क्या हो गया।
क्या हो गया? उस समय ये ब्रह्मांड के बड़े अर्थशास्त्री कह रहे थे कि तीसरे नंबर पर 30 साल में हम पहुंच जाएंगे। 30 साल, और फिर कहा था ये मेरा विजन। 30 साल का इंतजार करने के लिए मेरे देश की युवा पीढ़ी को कह कर गए थे। लेकिन हम आज आपके सामने विश्वास से खड़े हैं, इस पवित्र सदन में खड़े हैं, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि 30 साल हम नहीं लगने देंगे। ये मोदी की गारंटी है। मेरे तीसरे कार्यकाल में देश दुनिया की तीसरी आर्थिक शक्ति बन जाए।
वहीं प्रधानमंत्री ने विकसित भारत के सपने को साकार करने के लिए सभी विपक्षी दलों से सहयोग मांगा। उन्होंने कहा कि अगर विपक्ष आदतन ईंट भी फेंकता रहा तो वो विकसित भारत की नींव बना ली जाएगी।
राजनीति अपनी जगह पे होती है, आरोप प्रत्यारोप अपनी जगह पर होता है, लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है। और इसलिए आइए मैं निमंत्रण देता हूं आपको, कंधे से कंधा मिलाकर के हम देश के निर्माण के लिए आगे बढ़े। मैं आपका साथ मांग रहा हूं, मां भारती के कल्याण के लिए साथ मांग रहा हूं। मैं विश्व के अंदर जो अवसर आया है उस अवसर को भुनाने के लिए आपका साथ मांगता हूं। मैं आपका सहयोग चाहता हूं। 140 करोड़ देशवासियों की जिंदगी को और समृद्ध बनाने के लिए और सुखी बनाने के लिए। लेकिन अगर आप साथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ ईंटें फेंकने पर ही तुला हुआ है, तो आप लिख करके रखिए, आपकी हर ईंट को मैं विकसित भारत की नींव मजबूत करने के लिए निकालूंगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि उनके कार्यकाल में गरीबों के लिए 4 करोड़ घर बनवाए गए, 80 लाख पक्के मकान शहरी गरीबों के लिए बनवाए गए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस यदि अपने रफ्तार से काम करती तो इसी काम को करने में 100 साल लग जाते।
एक कहावत है हमारे उत्तर प्रदेश में, खास ये कहावत कही जाती है, 9 दिन चले 2.5 कोस। और मुझे लगता है कि ये कहावत पूरी तरह कांग्रेस को परिभाषित कर देती है। ये कांग्रेस की सुस्त रफ्तार, कांग्रेस की सुस्त रफ्तार का कोई मुकाबला नहीं। हमने गरीबों के लिए 4 करोड़ घर बनाए।
और शहरी गरीबों के लिए 80 लाख पक्के मकान शहरी गरीबों के लिए बने। अगर कांग्रेस की रफ्तार से घर बने होते तो क्या हुआ होता, मैं इसका हिसाब लगाता हूं। अगर कांग्रेस की जो रफ्तार थी उस प्रकार से चला होता तो 100 साल लगते, इतना काम करने में 100 साल लगते।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि उनकी सरकार का तीसरा कार्यकाल अब बहुत ज्यादा दूर नहीं है, सिर्फ 100-125 दिन बाकी है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया है कि एनडीए 400 के पार पहुंच जाएगी और भाजपा को 370 सीटें जरूर मिलेंगी।
भगवान राम, आदरणीय अध्यक्ष जी, भगवान राम न सिर्फ अपने घर लौटे बल्कि एक ऐसे मंदिर का निर्माण हुआ जो भारत की महान सांस्कृतिक परंपरा को नई ऊर्जा देता रहेगा। और आदरणीय अध्यक्ष जी, अब हमारी सरकार का तीसरा कार्यकाल भी बहुत दूर नहीं है। ज्यादा से ज्यादा 100-125 दिन बाकी है। और अब की बार पूरा देश कह रहा है, अब की बार खड़गे जी भी कह रहे हैं। लेकिन अध्यक्ष जी, मैं आमतौर पर ये आंकड़े वांकड़े के चक्कर में नहीं पड़ता, लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाज एनडीए को तो 400 पार कर पाई के रहेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को 370 सीट अवश्य देगा। बीजेपी को 370 सीट और एनडीए को 400 पार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की नीतियों की जमकर आलोचना की। PM Modi ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भारतीयों को नीचा दिखाया था और कहा था कि भारतीय कम काम करते हैं।
सोमवार को लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा का जवाब देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्ष को जमकर खरी खोटी सुनाई। PM Modi देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की नीतियों की आलोचना कई बार कर चुके हैं, लेकिन सोमवार को उन्होंने नेहरू इंदिरा के भाषणों का जिक्र कर उनकी जमकर आलोचना की। उन्होंने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भारतीयों को नीचा दिखाया था और कहा था कि भारतीय कम काम करते हैं।
कांग्रेस की जो मानसिकता है, जिसका देश को बहुत नुकसान हुआ है, कांग्रेस ने देश के सामर्थ्य पर कभी भी विश्वास नहीं किया। वे अपने आप को शासक मानते रहे। लाल किले से भारत के प्रथम प्रधानमंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूं, नेहरू जी ने। उन्होंने कहा था, हिंदुस्तान में काफी मेहनत करने की आदत आम तौर से नहीं है। हम इतना काम नहीं करते जितना कि यूरोप वाले या जापान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं। ये नेहरू जी लाल किले से बोल रहे हैं। ये न समझिए कि वह कौमें कोई जादू से खुशहाल हो गई, वो मेहनत से हुई है और अक्ल से हुई है। ये उनको सर्टिफिकेट दे रहे हैं, भारत के लोगों को नीचा दिखा रहे हैं।
दरअसल जवाहरलाल नेहरू ने एक बार 15 अगस्त को लाल किले से कहा था कि हिंदुस्तान में लोगों को काफी मेहनत करने की आदत आमतौर पर नहीं है। हम इतना काम नहीं करते जितना यूरोप, जापान, चीन, रूस और अमेरिका वाले करते हैं। आपको सुनवाते हैं नेहरू का वो भाषण जिसमें उन्होंने भारतीयों पर सवाल उठाया था।
हिंदुस्तान में काफ़ी मेहनत करने की आदत आम तौर से नहीं हुई।
ये आकाशवाणी ध्वनि संग्रहालय की रिकॉर्डिंग।
हमारा कसूर नहीं, आदतें ऐसी पड़ जाती हैं वाक़यात से। लेकिन बात यह है कि हम उतना काम नहीं करते जितना कि यूरोप वाले या जापान वाले या चीन वाले या रूस वाले कहीं करते हैं या अमेरिका वाले।
ये आकाशवाणी ध्वनि संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
ये न समझिए कि वो कौमें खुशहाल हो गईं कोई जादू से, मेहनत से हुई हैं और अकल से हुई हैं।
ये आकाशवाणी ध्वनि संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
तो हम भी मेहनत और अकल से बढ़ सकते हैं, कोई और चारा नहीं।
उन्होंने नेहरू की पुत्री और देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के भाषण का भी जिक्र किया और कहा कि इंदिरा जी की सोच भी नेहरू जी से अलग नहीं थी।
लाल किले से 15 अगस्त को इंदिरा जी ने कहा था दुर्भाग्यवश हमारी आदत ये है कि जब कोई शुभ काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मतुष्टि की भावना से ग्रस्त हो जाते हैं, और जब कोई कठिनाई आ जाती है तो हम ना उम्मीद हो जाते हैं। कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट्र ने ही पराजय भावना को अपना लिया है। कांग्रेस के शाही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे, उनके विषय में ऐसे ही सोचते थे, और आज भी वही सोच देखने को मिलती है।
प्रधानमंत्री ने कश्मीर के मसले पर भी नेहरू को जमकर धोया और कहा कि उनकी गलतियों का खामियाजा आज भी देश भुगत रहा है।
अगर नेहरू जी का नाम लेते हैं तो उनको बुरा लगता है, लेकिन कश्मीर को जो समस्याएं झेलनी पड़ी उसके मूल में उनकी ये सोच थी और उसी का परिणाम है देश को भुगतना पड़ा। जम्मू कश्मीर के लोगों को, देश के लोगों को नेहरू जी की गलतियों का बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है। वो भले गलतियां करके गए, लेकिन हम मुसीबतें झेल करके भी गलतियां सुधारने के लिए हमारी कोशिश जारी रखेंगे। हम रुकने वाले नहीं हैं। हम देश के लिए काम करने के लिए निकले हुए लोग हैं। हमारे लिए नेशन फर्स्ट है।
पीएम ने कहा कि उनकी सरकार मुश्किलों का सामना करके भी इन गलतियों को दूर करके देश को मजबूत बनाने में लगी है। पार्लियामेंट टीम के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, DDNews.
और यहां पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं।
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
टेक स्टार्टअप सॉलिड था, प्लान था कड़क, करना था समथिंग ग्रेट, पर शुरू से प्रॉब्लम्स ने घेरा यूं कि बिजनेस हुआ अपना लमलेट। बिजनेस गुरु की जरूरत थी खास, सीधे गए SBI startup branch पे तो
खुल गया success.
Startup advisory and support SBI startup branch पे।
अरे रामदयाल, तेरी उपज का क्या हुआ?
अरे औने पौने दाम मिल रहे थे इसलिए नहीं बेची। और तुम्हारी उपज?
मेरी उपज ये रही मेरे मोबाइल में, एकदम सुरक्षित।
अरे ये तो कोई रसीद लगती है।
कोई रसीद नहीं, डिजिटल रसीद है जो WDRA से पंजीकृत वेयरहाउस में उपज रखने से मिलती है।
WDRA?
WDRA Bharat सरकार की एक संस्था है जो अच्छे और सुव्यवस्थित वेयरहाउसों को पंजीकृत करता है।
अच्छा,
अब तुझे इस रसीद का कमाल दिखाता हूँ, चला। <laughs> देखा, इस रसीद पर बैंक से लोन हो गया।
ये तो कमाल हो गया।
कमाल तो अभी और भी है भैया। देखो, जब और जहां उपज के अच्छे दाम मिलेंगे, उपज बेच दूंगा और फिर बैंक का सारा लोन भी चुकता कर दूंगा।
अरे वाह!
मुन्नी,
पापा, आप मेरा नया बैग लाए?
हाँ, ये रहा तुम्हारा नया बैग। <laughs> और तुम्हारे लिए झुमके।
WDRA का प्रयास, किसानों का आर्थिक विकास।
हो बिजनेस बढ़ाना, गुड़िया को पढ़ाना या मिसेस के साथ वेकेशन, लो मुथूट फाइनेंस गोल्ड लोन, भरोसा इंडिया का, भरोसा इंडिया का।
मुथूट फाइनेंस, भारत का नंबर 1 सबसे भरोसेमंद financial services brand. Gold loan के लिए अभी कॉल करें 1-800-313-1212।
लाइफ में फाइनेंशियल आजादी के लिए एनपीएस जरूरी है। रिटायरमेंट में फाइनेंशियल आजादी रहे जारी, एनपीएस से आज ही करें तैयारी। एनपीएस जरूरी है।
सर, आप बहुत लकी है कि आपके बेटे ने हेल्थ इंश्योरेंस और बाकी सारी फॉर्मेलिटीज टाइम से पूरी कर दी है। अब आप घर जा सकते हैं।
मेरा बेटा?
तो फिर आप?
पॉलिसी बाजार।
क्लेम के टाइम पे हमेशा आपकी हेल्प को तैयार। पॉलिसी बाजार, 1 करोड़ का हेल्थ इंश्योरेंस सिर्फ 390 रुपए महीने से शुरू।
मोदी सरकार की गारंटी, भारत होगा गरीबी मुक्त। 5 सालों में 13 करोड़ 50 लाख लोगों को गरीबी से बाहर निकाला। हमारा संकल्प, विकसित भारत।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाए,
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
और ब्रेक के बाद कुछ और महत्वपूर्ण खबरें। संसद के बजट सत्र में आज दोनों सदनों में कई जरूरी कामकाज भी देखने को मिला। कई सांसदों ने जरूरी मुद्दे उठाए तो विभिन्न विधेयकों पर भी सरकार आगे बढ़ती नजर आई। मोदी सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं में होने वाले पेपर लीक को रोकने के लिए एक बड़ी पहल की है और आज केंद्र सरकार ने लोकसभा में लोक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम विधेयक 2024 पेश किया है।
सोमवार को संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल में अहम सवालों के उत्तर दिए गए। वहीं विधायी कामकाज को लेकर भी खूब प्रगति देखने को मिली। लोकसभा में प्रश्नकाल के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने जम्मू कश्मीर का अंतरिम बजट सदन के पटल पर रखा। वित्त वर्ष 2024-25 के लिए केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के लिए 1,18,000 करोड़ रुपए का बजट पेश किया गया। अंतरिम बजट में ग्रामीण क्षेत्रों में आवास और 18,36,000 परिवारों को साफ पीने के पानी के लिए हर घर नल लगाने पर जोर दिया गया है।
इसके साथ ही लोकसभा में दो अहम बिल भी पेश किए गए। कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण विधेयक 2024 को लोकसभा में पेश किया। विधेयक के प्रावधानों में परीक्षा पत्रों तक पहुंच हासिल करने और उन्हें उम्मीदवारों तक पहुंचाने के लिए अनुचित तरीकों से शामिल संगठित सिंडिकेट पर नकेल कसने पर जोर दिया गया है। इसके अलावा इसमें सजा के प्रावधान भी सख्त किए गए हैं। इस कानून के दायरे में UPSC, SSB, RRB, banking, NEET, JEE, CUET जैसी परीक्षाएं भी आएंगी। नए विधेयक में कम से कम 1 करोड़ रुपए का जुर्माना और 10 साल तक सजा हो सकती है। इसके साथ ही लोकसभा में जम्मू कश्मीर में स्थानीय निकायों से संबंधित कानून में संशोधन के प्रस्ताव वाला एक विधेयक पेश किया गया। जम्मू कश्मीर में पंचायतों और नगर पालिकाओं में अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण प्रदान करने और संविधान के प्रावधानों के साथ केंद्र शासित प्रदेश के स्थानीय निकाय कानूनों में स्थिरता लाने के लिए ये विधेयक लाया गया है। विधायी कामकाज के लिहाज से राज्यसभा की बात करें तो 3 अहम बिल सदन के पटल पर रखे गए। जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण संशोधन विधेयक सहित 3 विधेयक पेश किए गए, जिनमें कुछ अपराधों में जेल की सजा के प्रावधान को हटाकर उनके स्थान पर जुर्माने का प्रस्ताव किया गया है। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण संशोधन विधेयक पेश किया। इस विधेयक से 1974 के मूल कानून में संशोधन का प्रस्ताव है। इसके अनुसार छोटी मोटी गलती के लिए किसी को सजा ना देकर सिर्फ अर्थदंड लगाया जाए। दो अन्य विधेयक संविधान संशोधन विधेयक हैं जो आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा से संबंधित हैं। संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2024 में आंध्र प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की सूची में संशोधन का प्रस्ताव है। इसमें आंध्र प्रदेश की अनुसूचित जनजातियों की सूची में कुछ नई जातियों को जोड़ने का प्रावधान है। संविधान अनुसूचित जाति एवं जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2024 भी राज्यसभा में पेश किया गया। इस विधेयक में ओडिशा में अनुसूचित जाति एवं जनजातियों की सूची में संशोधन का प्रस्ताव है। इसमें ओडिशा की अनुसूचित जाति जनजातियों की सूचियों में कुछ नई जातियों को जोड़ने का प्रावधान है। Parliament team, DD news.
और यहाँ पर एक और छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं।
साल, बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
Come on boys, let's go practice.
अरे रुक यार, मेरे बैंक अकाउंट में गलत एंट्री का प्रॉब्लम हो गया।
अरे तो बैंक को कंप्लेन करना।
बैंक को लिखे एक महीना हो गया है, बट वो गुगली पे गुगली डाले जा रहा है।
तो आरबीआई के लोकपाल को इन्फॉर्म करो।
रुक, मैं समझाता हूँ। जैसे क्रिकेट में थर्ड अंपायर, वैसे ही आरबीआई का ऑम्बुड्समैन। आरबीआई कहता है अगर बैंक आपकी कंप्लेंट को एक महीने में नहीं सुलझाता तो आप आरबीआई के कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हैं। ये आरबीआई का आसान तरीका है आपकी कंप्लेंट सुलझाने का, और वो भी फ्री।
आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
लाइफ में फाइनेंशियल आजादी के लिए एनपीएस जरूरी है। रिटायरमेंट में फाइनेंशियल आजादी रहे जारी, एनपीएस से आज ही करे तैयारी। एनपीएस जरूरी है।
यारो, शादी तो मैं प्रीति से ही करूंगा। कॉलेज टॉप करके अच्छी सी नौकरी लूंगा, झट से प्रीति को प्रपोज कर दूंगा और फैमिली हॉलिडे स्पेन में।
वाह यार, मैं तेरी प्लानिंग का बड़ा फैन हूं। तू आज ही एसबीआई में अपना सेविंग्स अकाउंट ओपन कर ले और अपने स्पेन हॉलिडे की सेविंग शुरू कर दे। एसबीआई सेविंग्स अकाउंट के साथ पाइए सेफ, सिक्योर, कन्वीनियंट बैंकिंग और ग्रेट कस्टमर सर्विस। एसबीआई, देश का फैन।
मुथूट फाइनेंस, भारत का नंबर 1 सबसे भरोसेमंद financial services brand. Gold loan के लिए अभी कॉल करें 1-800-313-1212।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
देश के विभिन्न अल्पसंख्यक वर्गों का प्रतिनिधित्व करने वाले धार्मिक नेता आज संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ से मिलने के लिए संसद भवन पहुंचे। इस दौरान सभी धार्मिक नेताओं ने संसद की कार्रवाई भी देखी। ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के मुख्य इमाम उमेर अहमद इलियासी ने कहा कि सभी धर्म के नेता पैगाम मोहब्बत लेकर आए हैं। 2024 के चुनाव से पहले मोदी सरकार के खिलाफ विपक्षी पार्टियां मुद्दा ढूंढने की कोशिश कर रही हैं। बीते कुछ दिनों से कांग्रेस के नेता देश में उत्तर और दक्षिण के राज्यों के बीच खाई पैदा करने की कोशिश करते दिखाई पड़ रहे हैं। कर्नाटक के कांग्रेस नेता अब बजट आवंटन में कर्नाटक के साथ सौतेला व्यवहार करने की बात कह रहे हैं, लेकिन वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने स्पष्ट किया है कि वित्त आयोग की अनुशंसा के आधार पर ही राज्यों के लिए वित्त का आवंटन होता है, इसमें वित्त मंत्रालय का कोई लेना देना नहीं है। आप इस खबर को देखिए, मुझे और मेरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कांग्रेस के रवैये और रुख के चलते विपक्षी गठबंधन के तार तार होने के बाद मुद्दा विहीन हो चुकी कांग्रेस अब दक्षिण और उत्तर के बीच खाई डालने की कोशिश कर रही है। कांग्रेस ने बजट में गैर भाजपा शासित खासतौर से कर्नाटक के साथ सौतेला व्यवहार का आरोप लगाते हुए दिल्ली में 7 फरवरी को विरोध प्रदर्शन का ऐलान किया है। हालांकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण कांग्रेस के इन आरोपों को निराधार बताते हुए लोकसभा में कहा कि वित्त आयोग की अनुशंसा के आधार पर ही राज्यों को पैसा मिलता है और इसमें वित्त मंत्री की कोई भूमिका नहीं होती है।
There is an
Insinuation that it's because me holding money here. I'm sorry. When the Finance Commission comes, please tell your needs. Please tell your requirements. Please tell your status. Constitutionally, unless the Finance Commission tells me to do something, I cannot. I don't have the discretion. The GST, particularly the SGST, the state GST, goes 100% to the states. No one can do anything with it. It has automatic provision that 100% collected by the states will be with them.
हालांकि कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार राज्यों को धन आवंटित करने के लिए अलग नियम ही बता रहे हैं।
Before the election, Honorable Finance Minister had announced in the budget that they are going to release 5,300 crores. Have they released? Is it not the voice of the Honorable Finance Minister?
वहीं भाजपा कांग्रेस की इस कदम को राजनीतिक स्टंट बता रही है। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा कि अपने वित्तीय कुप्रबंधन और विफलताओं को छुपाने के लिए सिद्धारमैया केंद्र पर बेतुके आरोप लगा रहे हैं। यूपीए की तुलना में PM Modi के 10 साल के कार्यकाल में कर्नाटक को वित्तीय आवंटन और वित्तीय मदद में अधिक वृद्धि हुई है। यूपीए के कार्यकाल में कर्नाटक को 2004 से 14 के दौरान 81,795 करोड़ रुपए हस्तांतरित हुए थे, जबकि 2014 से 24 के बीच यह आंकड़ा 2,82,791 करोड़ रहा। वहीं 2004 से 2014 के बीच राज्य को दी गई वित्तीय सहायता 60,779 करोड़ रही, जबकि 14 से 24 में यह आंकड़ा 2,08,082 करोड़ रुपए है।
He is hiding the reality which has come from the government of India. To cover up his mistake, he is now started this bogey and he wants to go to Delhi and oppose the government of India policy, and he wants to make North against South.
Bhajpa द्वारा पेश किए गए आंकड़ों से साफ है कि कर्नाटक को यूपीए की तुलना में एनडीए के कार्यकाल में अधिक धन आवंटित हुए, फिर भी कांग्रेस इस मुद्दे पर राजनीति करने से बाज नहीं आ रही है। इससे पहले अंतरिम बजट के बाद कांग्रेस के एक सांसद डीके सुरेश ने तो दक्षिण के राज्यों के साथ भेदभाव का आरोप लगाते हुए कहा था कि दक्षिणी राज्यों से एकत्र किया गया पैसा उत्तर के राज्यों को दिया जा रहा है। उन्होंने तो दक्षिणी राज्यों के लिए एक अलग देश की ही वकालत कर डाली थी, जिससे उन्हें भारी विरोध का सामना करना पड़ा था। भाजपा उनके इस विवादित बयान पर माफी की मांग कर रही है। Bureau report, DD news.